नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारी चैनल बिहारी नॉन्स्टॉप नियूज में तो चलिए बिहार की दस प्रमुक बड़ी खबरों को जानते हैं देश का पहला डिजिटल सदन बना बिहार बिधान परिशत टैब से लेस्वे माननिया बिहार बिधान परिशत के कायरकारी सभापती अवधेश नारायन सिंग ने आज नेशनल इविधान एप्लिकेशन का उदगाटन किया इस मौके पर कायरकारी सभापती ने काया कि सदन के सदैसों को अपने सांसदियत दायत्तों के निर्वहन के लिए अच्चादनिक सुईधा प्रदान की जा रही है बिहार विधान परिसध के सितकालिन सतर अब बिलकुल बदला बदला नजर आने वाला है शंपुन सदन को हाई टेक बनाने की दिसा में कदम उठाय जा रहा है इसी क्रम में बिहार विधान परिशद में नेशनल यी विधान एप्लिकेशन का उद्गाटन किया गया इस अवसर पर बिहार विधान परिशद के कारकरी सवापती अवदेश नारायन सिंग बिहार सरकार में मंत्री सानवाय जुसें सहित कई मंत्री उपस्तित रहे बिहार बिधान परिसद पेपरलेस बनने वाला देश का पहला सदन बन गया है जहां की कारवाई पूरी तरह डिजिटल माईधम से होगी आदेश का उलंगन को लेकर 100 से अधिक सिक्छकों के वेतन पर लगी रोक DEO ने जारी किया निर्देश बेगुसराय में वरिया अधिकारी के आदेश के उलंगन को लेकर DEO रजनीकांथ प्रविर ने जिले के 128 सिक्छकों का वेतन अगले आदेश तक के लिए इस्थगित करने का आदेश जारी किया है ऐसा आरोपे की स्कूलों में कनिया सिक्छक रहते हुए वरिया सिक्छक को स्कूल का प्रभार नहीं दे रहा है तो वरिया सिक्छक के द्वारा कनिया से प्रभार नहीं लेना है बता जा रहा है कि 23 नॉवंबर को वेतन इस्थगित करने का आदेश जारी होते ही सिक्चकों में हडकंप मच गया था बता दे कि आदेश में सभी आरोपित सिक्चकों को प्रभार का आदान प्रदान करने समंदी आदेश का अलुपानन करते हुए दो दिनों के अंदर रिपोर्ट देने को कहा गया है पांच साल बाद बिहार लोटेंगे IPS सिवधी प्लांडे इनके नाम से थर थर कापते हैं अपराधी सूपर कॉप के नाम से मसुहूर सीबिप लाण्डे उन IPS अपसरों में सामिल है जिनके नाम से अप्राधियों के पैर कापते हैं बिहार के एडर के IPS सीबिप लाण्डे अभी मुंबाई में पुलीस क्राइम ब्रांच में DHी के पत पर हैं वहीं अब पांच साल के डेपोटिस्टन ड्यूटी के बाद बिहार वापस लोट कर आ रहे हैं जानकारी के अनुसार दिसंबर के पहले सब्ते से वो बिहार में अपनी सेवा देने लगेंगे बिहार पुलीस में ऐसे कई अपसर हैं जिनका नाम और चेहरा लोगों को बखू भी याद है बता दे इनी में से एक अपसर हैं बिहार के अडर के IPS सीवधी बलांडे फिलाल तो वो अपने ग्रीहर राज महराष्ट की राजधानी मुंबई में पुलिस क्राइम ब्रांच में डियाईजी के पद पर पोस्टेड हैं बता दे पटना में सिटी एस पे रहने के अलावा सीवधी पलांडे अरणिया और रोतास में भी पुलिस अधिक्छक रह चुके हैं बता सहित बिहार की दूसरे जिलों में रहते वे उनके कारणा में बड़े मसहूर हुए लगबग 10 महने की सेवा में ही उन्होंने नकली कॉस्मेटिक उत्पाद विक्रेताओ सहित बड़े बड़े दवा माफियों जाली नोट छापने वालों के खिलाब नकली दावा बेशने वालों के खिलाब मुहिम चलाकर हरकम्भ मचा दिया था वह पिम्सेच के पास असोक राजपत पर एक कपड़ा सोरूम के मालिक के हत्या के बाद जब अपराधियों के भई से दुकाने बंध थी तब लांडे ने उसे दबोज कर पिम्सेच गेट पर जमकर पिटाई की थी जिसके बाद इलाके की सारी दुकाने खुल गई नव नियुक्त सिक्षकों को जल्द मिलेगा जॉइनिंग लेटर सिक्षा मंतरी विजय कुमार चौधरी का एलान सिक्षा मंतरी विजय कुमार चौधरी ने काया कि सिक्षक बहाली के चैनित सुबे के सभी अभ्यार्थियों को एक साथ जॉइनिंग लेटर दिया जाएगा इस काम में भले ही थोड़ी देरी हो रही है लेकिन सभी काम दुरुस्त किये जा रहे हैं उन्होंने बताया है कि जल्दी नियुक्ती पत्र देने की तैयारी अपने अंतिम सरन में है बता दे कि सिक्षा मंतरी बुदवार को यह आस्वासन चैनित अभ्यार्थियों के समो को दिया है वो जदयू के 15 साल पूरे होने पर आयोजित कायर करम में सामिल होने बिहार सरिप गए हुए वहीं उक्त बाते कही इस दोरान सिक्षक बाहली में चैनित दरजनों अभ्यार्थियों ने उनसे मुलाकात भी की अभ्यार्थियों ने जानकारी देते हुए बताया कि सिक्षा मंत्री बिहार सरीप के अंबेर मोहला इस्तित चिल्डेंड पार्क में उपस्तित थे उसी दोरान अभ्यार्थियों ने मंत्री को अपना मांग पत्र सौपा अभ्यार्थियों ने यहाँ भी बताया कि नियुक्ति पत्र देने की मांग को लेकर दो दिन पहले ही रनिती बनाई गई थी उस दोरान प्रदेश कायरकरणी ने एलान कर दिया था कि 29 नौमबर जे शुरू होने वाले विधानसबा के सितकालिन सत्र के दोरान पत्ना के गर्दनी बाग, गटनास्तल पर विशाल, अंदोलन और प्रदर्शन किया जाएगा सरकारी नौकरी का सपना देख रहे अभ्यार Bonjour को बड़ा जटका, सरकार ने रध की बहाली प्रक्रिया, बिहार में राजस्वास्त समीति ने राश्च्टीय स्वास्त मिसन के तर् सीनियर लैब टेक्निसियन के चलरही बहाली प्रक्रिया को रध कर दिया है, इस बहाली के ल को सौट लिस्ट किया गया था आपको बता दे कि सौट लिस्ट किये गया अभ्यारतियों की काउंसलिंग इस साल फरवरी में 18-19 फरवरी को हुई थी अभ्यारति रिजल्ट का इंतजार कर रहे थे लेकिन इसी बीच विग्यापन और नियोजन प्रक्रिया रद कर दी गई इस दोनों पदों के लिए नियोजन प्रक्रिया को रद नहीं किया गया है। ट्वीट कर लिखा है कि बिहार के कुछ कुलपतियों पर ब्रस्टाचार के जो आरोप लगे हैं उससे राज की छवी और उच्छी सिच्चा की गुनावता पर कोई आच ना आए यह सुनिशित किया जाना चाहिए। लेखा सहायाक, विपनन सहायाक, प्रापन सहायाक और कनिय तकनिसियन के 142 प्रदो पर बहाली का रास्ता साप हो गया है। पसु एवग मच सकसांधन मंत्री मुकेश साहनी ने सचीव को बहाली की प्रक्रिया पूरी करने के लिए कह दिया है। पहाली की प्रक्रिया सितंबर 2020 को सुरू हुई थी। 26 जोन 2021 को चैनीतों को अंतिम परिणाम जारी किया गया था। जुलाई में नियुक्ति पत्र जारी होता। उससे पहले मंत्री ने गरबड़ी की सिकायत के आधार पर नियुक्ति से पहले होने वाली दस्तावेज दापन की प्रक्रिया को रोक दिया था। सचीवाला के उच पदस्त सूत्रों ने बताया कि किसी भी तरह की कोई गरबड़ी नहीं मिली है। सुधीर कुमार एन ने काया कि NIT पत्ना का बेहतर प्रदर्शन और HMID की रैंकिंग के वज़ा से इस सेंटर को यहां स्थाफित किया जा रहा है। पुरी जोन के रिसेर्च प्रोजेक्ट अब NIT पत्ना के माइदम से पुरे किये जाएंगे। उन्हों ने काया कि पुरी जोन में हमें NIT पत्ना से बेहतर संगस्तान कोई नहीं मिला। अब हमें रिसेर्च के मामले में पुराने तरीके की सौच से आगे निकल कर प्रेक्टिकल तरीके से सोचना होगा। यानि problem solving research पर काम होगा, अब research में भी innovation को लाना होगा, out of the box सोचना होगा, पुरी उम्मीद से NIT पत्ना की भागीदारी अच्छी होगी, हमें आने वाली generation के लिए आज से ही निव रखनी होगी, नहीं तो आने वाली generation हमें माप नहीं करेगी। ठंड बढ़ते ही बच्चों में बढ़ा निमोनिया का कहर, डॉक्टर ने बताये बचने के उपाय, बिहार में ठंड के दस्तक देते ही बच्चों में निमोनिया का कहर देखने को मिल रहा है, जिसका ताजा उदाहन, सुबे के दूसरा सबसे बढ़ा अस्पताल, नालंदा Medical College अस्पताल में देखने को मिल रहा है जहां सिसू विभाग में निमोनिया से ग्रसित बच्चों के संख्या दिनो दिन बरती जा रही है बिमारी के सिकार छोटे-छोटे मासुम बच्चों का इलाज चल रहा है इस बिमारी से पीडित कुछ बच्चे की इस्तिति गंबिर बत आए ताकि बच्चे को वरपूर पॉस्टिक आहर मिल सके गर्म पानी का प्रयोग करे अगर बाहर का दूद देते हैं तो बोतल में ना देकर गिलास में दे साथी मलेरिया से बचने के मच्चरदानी का प्रयोग करे बच्चों को गिले कपड़े को जल्द बदले तभी बच सीटों पर हार का सामना करना पड़ा हो लेकिन आरजेडी सुप्रीमो लालो प्रसाद यादव के तिवर नरम नहीं पड़े हैं आज पाटी कारियाले में चार साल बाद पहुंचे लालो यादव ने एलान कर दिया है कि बिहार में उनकी पाटी सरकार बना कर रहेगी दरसल लालो प्रसाद यादव पाटी कारियाले में बनाये गए नए लाइटिंग का उद्गाटन करने पहुंचे थे इसके बाद कायरकरम को संबोधित करते हुए उन्होंने पाटी के नेताओं और कायरकरताओं को एकजूट होकर NDA के खिलाप खड़ा रहने के लिए कहा लालो के सुर्खियों में बस इतना ही बिहार से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और इस्तेदारों में सेयर करना ना भूले धन्यवाद